जी हाँ, सभी को नमस्कार। नासुला नॉलेज यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ज्योग्राफी के अगले वीडियो में आज का हमारा टॉपिक है भारत का भूगोल। भारत के भूगोल से संबंधित जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं वो सीरीज आपके सामने लेके आए हैं। अभी आपने देखना कि आप कितना इसमें से सॉल्व कर सकते हैं। ओके, पहला, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में स्थान है सातवां। कौन सा? सातवां। नेक्स्ट, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा स्थान है। ठीक है, दूसरा कौन, कैसे? पहला कौन है? चाइना, और दूसरा कौन है? इंडिया। नेक्स्ट, भारत के उत्तर में कौन से देश है? दोस्तों, भारत के उत्तर में देश है चीन, नेपाल और भूटान, यानी कि भारत के ऊपर वाले हिस्से की तरफ की बात की गई है, चीन, नेपाल और भूटान। नेक्स्ट, भारत के पूर्व में कौन सा देश है? पूर्व में देखो दोस्तों, बांग्लादेश आता है पूर्व की तरफ। ठीक है, वैसे म्यांमार भी आता है, लेकिन पूर्वी देशों में काउंट होता है बांग्लादेश, जो कि भारत की सीमा के साथ चार हजार छियानवे पॉइंट सेवन किलोमीटर की सीमा बनाता है। नेक्स्ट, भारत के पश्चिम में कौन सा देश है? भारत के पश्चिम में आता है पाकिस्तान। कौन सा देश? पाकिस्तान, जो कि भारत के साथ 3323 किलोमीटर लंबी सीमा बनाता है। नेक्स्ट, भारत के दक्षिण पश्चिम में कौन सा सागर है? दक्षिण पश्चिम की बात की है तो यह है अरब सागर। कौन सा? अरब सागर। गुजरात के नीचे वाले हिस्से में, महाराष्ट्र की साइड की बात कर रहे हैं, ठीक है, महाराष्ट्र, गोवा। ओके, तो ये कौन सा सागर है? अरब सागर। नेक्स्ट, भारत के दक्षिण पूर्व में कौन सी खाड़ी है? भारत के दक्षिण पूर्व में ये बंगाल की खाड़ी है दोस्तों। कौन सी? बंगाल की खाड़ी है, जो पूर्वी तट के साथ साथ लगती हुई दिखाई देती है आपको। ओके, नेक्स्ट, भारत के दक्षिण में कौन सा महासागर है? दक्षिण में महासागर है हिंद महासागर। कौन सा? हिंद महासागर। नेक्स्ट, पूर्वांचल की पहाड़ियां भारत को किस देश से अलग करती है? दोस्तों, पूर्वांचल यानी कि पूर्व की तरफ की पूर्वांचल की पहाड़ियां भारत को म्यांमार से अलग करती है। किस देश से अलग करती है? म्यांमार से। नेक्स्ट, मन्नार की खाड़ी और पाल पाक जल डमरू मध्य भारत को किस देश से अलग करते हैं? दोस्तों, ये पाक जल डमरू मध्य जो है ये भारत और श्रीलंका के बीच में है। कहाँ है? भारत और श्रीलंका के बीच में, और ये मन्नार की खाड़ी भी है। ओके, नेक्स्ट, संपूर्ण भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है? दोस्तों, संपूर्ण भारत का अक्षांशीय विस्तार पूछा है, यानी कि अंडमान निकोबार द्वीप से समूह से शुरू होकर और जे एंड के का सबसे ऊपर वाला हिस्सा, ठीक है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह से शुरू होकर जम्मू कश्मीर का सबसे ऊपर वाला हिस्सा, यानी कि छह डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश। यहाँ पे उत्तरी अक्षांश को आप बहुत ही ज्यादा दिमाग में रखेंगे।
नेक्स्ट, भारत की मुख्य भूमि की दक्षिण सीमा कितने अक्षांश है? मुख्य भूमि यानी कि अंडमान निकोबार तो क्या है, पानी में है दोस्तों, ठीक है, लेकिन मुख्य भूमि यानी कि जो जमीन जुड़ी हुई है भारत देश के साथ उसकी बात कर रहा है। रामेश्वरम वाला इलाका तमिलनाडु का, तो ये कितने डिग्री अक्षांश पर है? आठ डिग्री चार मिनट। कितने? आठ डिग्री चार मिनट। नेक्स्ट, भारत के मध्य से कौन सी रेखा गुजरती है? दोस्तों कर्क रेखा, मकर रेखा और भूमध्य रेखा, इन तीनों रेखाओं में से भारत के मध्य से गुजरती है कर्क रेखा। कौन सी? कर्क रेखा। नेक्स्ट, भारत के उत्तर से दक्षिण का विस्तार कितना है? उत्तर यानी कि जम्मू कश्मीर से लेकर नीचे तमिलनाडु का रामेश्वरम तक की बात की गई है, यह है तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर लंबाई। कितनी? तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर लंबा। नेक्स्ट, भारत का पूर्व से पश्चिम का विस्तार कितना है? दोस्तों भारत का पूर्व से पश्चिम का जो विस्तार है वो है दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर। पूर्व से पश्चिम यानी कि अरुणाचल प्रदेश से लेकर और गुजरात की बात की गई है, कितना है? दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर। नेक्स्ट, अंडमान निकोबार द्वीप समूह कहाँ स्थित है? दोस्तों अंडमान निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी में स्थित है। कहाँ है? बंगाल की खाड़ी में स्थित है। नेक्स्ट, लक्षद्वीप कहाँ है? लक्षद्वीप कहाँ स्थित है? अरब सागर में। कहाँ है? अरब सागर में। देखो दोस्तों, इन चीज़ों को अगर याद करना है ना तो वर्ल्ड का मैप अपने घर में ले आइए, उस मैप को आप देखेंगे तो ऑटोमेटिक आपको सब चीज़ें याद होती चली जाएगी। नेक्स्ट, भारत का सबसे दक्षिणी छोर क्या कहलाता है? दक्षिणी छोर यानी कि जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जो लास्ट पॉइंट है वो है इंदिरा पॉइंट। कौन सा है? इंदिरा पॉइंट। अगर हम बात करते उत्तरी छोर तो वो हो जाता हमारा Indira col. Okay, next, Indira point को किस दूसरे नाम से भी जाना जाता है? यानी कि इंदिरा पॉइंट को किस दूसरे नाम से भी जाना जाता है? यह पिगमेलियन पॉइंट, यानी कि पिगमेलियन पॉइंट, इसे इंदिरा पॉइंट भी कहते हैं। नेक्स्ट, भारत का क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल का कितना है? दोस्तों भारत का जो टोटल क्षेत्रफल है वो विश्व के क्षेत्रफल का 2.42 परसेंट है। कितना है? 2.42 परसेंट है। अपना स्कोर लिखते रहना है कि आपने कितने सही आंसर दिए हैं। ओके दोस्तों, नेक्स्ट, विश्व की कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत भारत में निवास करता है? दोस्तों विश्व की कुल जनसंख्या का 17 प्रतिशत भारत में निवास करता है। कितना? 17 प्रतिशत भारत में निवास करता है। नेक्स्ट, भारत का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो दोस्तों भारत का जो कुल क्षेत्रफल है वो है बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ किलोमीटर। कितना? बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। ओके, वर्ग किलोमीटर आएगा। ओके ठीक है। नेक्स्ट, भारत की स्थल सीमा से कौन कौन से देश लगे हैं? स्थल सीमा यानी कि भारत को जो जमीन से टच करने वाले देश हैं वो कौन कौन से हैं? यह है बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, बर्मा यानी कि म्यांमार और भूटान। ओके दोस्तों, नेक्स्ट, भारत की जल सीमा किन देशों के साथ लगती है? दोस्तों भारत की जो जल सीमा है वो भी सात कंट्रीज के साथ मानी जाती है। इनमें कौन कौन से हैं? मालदीव, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार और पाकिस्तान। यहाँ पर इंडोनेशिया और थाईलैंड को भी आप ऐड कर लेना। ओके, कौन कौन से? इंडोनेशिया और थाईलैंड। दोबारा देख लेते हैं, मालदीव, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार, पाकिस्तान, इंडोनेशिया और थाईलैंड। नेक्स्ट, कर्क रेखा किन राज्यों से होकर गुजरती है? यानी कि जो कर्क रेखा भारत के बीचों से, बीच से गुजरती है, भारत के बीचों बीच, वो किन किन राज्यों से होकर गुजरती है? देखिए, यह राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ठीक है, इसको हम एक ट्रिक से भी याद कर सकते हैं। गमछा झार मित्र पर गै मैं छा, यानी कि गै गुजरात, मैं मध्य प्रदेश, छह छत्तीसगढ़, हो गया गमछा। झार यानी कि झारखंड, र यानी कि रा, राजस्थान, मित्र पर यानी कि मी मिजोरम, त्र यानी कि त्रिपुरा और पर प पश्चिम बंगाल। ओके दोस्तों, नेक्स्ट, भारत का मानक समय कहाँ से लिया गया है? भारत का मानक समय इलाहाबाद के निकट नैनी नामक स्थान से लिया गया है। कहाँ से? इलाहाबाद के निकट नैनी नामक स्थान से। जो ये देशांतर रेखा गुजरती है नैनी से, यह साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। कौन सा? साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। नेक्स्ट, भारत के मानक समय और ग्रीनविच समय में कितना अंतर है? दोस्तों भारत का जो मानक समय है उसमें और ग्रीनविच का जो समय है उसमें साढ़े पाँच घंटे का अंतर है। कितना? साढ़े पाँच घंटे का। देखो एक डिग्री जाने पर चार मिनट का अंतर आता है और भारत का समय कहाँ से लिया गया है? साढ़े बयासी। साढ़े बयासी को अगर चार मिनट से काउंट गुणा करते हैं तो हमारा साढ़े पाँच घंटा बन जाता है। नेक्स्ट, भूमध्य रेखा से भारत के दक्षिणी छोर की कितनी दूरी है? दोस्तों भूमध्य रेखा से भारत का जो दक्षिणतम बिंदु है इंदिरा पॉइंट, वहां की जो दूरी है वह है आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर। कितनी? आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर। नेक्स्ट, भारत की स्थल सीमा की लंबाई कितनी है? दोस्तों भारत का जो स्थलीय सीमा है उसकी लंबाई है पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर। कितनी? पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर। नेक्स्ट, भारत की मुख्य भूमि की तटरेखा की लंबाई, यानी कि जो समुद्र के साथ टच करता है इलाका, उसकी बात कर रहा है अभी, यह है इकसठ सौ किलोमीटर, छह हजार एक सौ किलोमीटर। नेक्स्ट, भारत की कुल तटरेखा की लंबाई यानी कि द्वीपों समूह, द्वीप समूह सहित कितनी है? यह है सात हजार पाँच सौ सोलह किलोमीटर। अभी इसमें द्वीप जो समूह है ना, उनकी तटरेखा की लंबाई को भी ऐड कर दिया गया है। कितनी है? सात हजार पाँच सौ सोलह किलोमीटर। नेक्स्ट, संपूर्ण भारत के कितने प्रतिशत भाग पर पर्वत और पहाड़ियों का विस्तार है? दोस्तों संपूर्ण भारत जो है उसके 28.8 प्रतिशत भाग पर पर्वत और पहाड़ियां बनी हुई हैं। ठीक है, नेक्स्ट, संपूर्ण भारत के कितने क्षेत्रफल पर मैदानी विस्तार है? टोटल जो मैदानी विस्तार बताया गया है वो है चौवालीस प्रतिशत। कितना? चौवालीस प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में समुद्र तटरेखा वाले राज्यों की कितनी संख्या है? समुद्र तटरेखा वाले यानी कि पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट, इनमें टोटल कितने राज्य आते हैं? यह नौ दोस्तों। कितने? पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट, ये कितने राज्य आते हैं? नौ राज्य आते हैं। इन नौ राज्यों के अंदर अब जान लेते हैं कि पूर्वी घाट पर कितने हैं और पश्चिमी घाट पर कितने हैं। दोस्तों पूर्वी घाट यानी कि बंगाल की खाड़ी का इलाका, यहाँ पर टोटल चार राज्य लगते हैं। कौन कौन से? ऊपर से काउंट करते हैं, वेस्ट बंगाल, फिर ओडिशा, उसके नीचे आंध्र प्रदेश और उसके नीचे तमिलनाडु। ठीक है दोस्तों, पूर्वी घाट के हो गए ये, जो कि बंगाल की खाड़ी में लगते हैं। अब चले जाते हैं अरब सागर यानी कि पश्चिमी घाट वाला इलाका, ऊपर से काउंट करते हैं गुजरात से, गुजरात, फिर महाराष्ट्र, फिर गोवा, फिर कर्नाटका और लास्ट में केरला। ओके दोस्तों, ये टोटल नौ राज्य है जो कि पूर्वी और पश्चिमी घाट पर हैं और जो तटीय सीमा बनाते हैं समुद्र के साथ। नेक्स्ट पॉइंट, किस राज्य की समुद्र तटरेखा सबसे लंबी है? वो है गुजरात। गुजरात का जो समुद्री तटरेखा वाला इलाका है वो अन्य राज्यों की अपेक्षा सबसे ज्यादा है दोस्तों। नेक्स्ट, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जो कि हम ऑलरेडी ऊपर देख चुके हैं गमछा झार मित्र पर। ओके, गमछा झार मित्र पर ट्रिक से याद किया था। नेक्स्ट, भूमध्य रेखा के निकट कौन सा स्थान है? इंदिरा पॉइंट। ठीक है दोस्तों, कौन सा? इंदिरा पॉइंट, अंडमान निकोबार द्वीप समूह वाला, जहां से अक्षांश रेखा गुजरती है कितनी? छह डिग्री चार मिनट। नेक्स्ट, इंदिरा पॉइंट कहाँ स्थित है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में दोस्तों। नेक्स्ट, किस राज्य की समुद्र तटरेखा सबसे छोटी है? समुद्र तटरेखा जो सबसे छोटी है वो राज्य है गोवा। कौन सा? गोवा। नेक्स्ट, भारत की स्थल सीमा किस देश के साथ सबसे ज्यादा है? बांग्लादेश के साथ है दोस्तों। किसके साथ? बांग्लादेश के साथ। कितनी है? चार हजार छियानवे पॉइंट सात, four zero nine six point seven kilometre. Next, भारत का कौन सा भू आकृतिक भाग प्राचीन है? यह प्रायद्वीपीय पठार। कौन सा दोस्तों? प्रायद्वीपीय पठार, जो कि भू आकृतिक भाग सबसे प्राचीन है। नेक्स्ट, भारत के पूर्वी समुद्र तट को किस नाम से जाना जाता है? पूर्वी समुद्र तट ये जाना जाता है दोस्तों कोरोमंडल तट के नाम से। किस नाम से? कोरोमंडल तट के नाम से। नेक्स्ट, कोंकण तट कहाँ से कहाँ तक है? कोंकण तट कहाँ से कहाँ तक स्थित है? गोवा से दमन द्वीप। ओके, गोवा से दमन तक। नेक्स्ट, लक्षद्वीप समूह के द्वीपों की उत्पत्ति किसके द्वारा हुई थी? दोस्तों ये प्रवाल भित्तियों के जमा होने से हुई थी। किसके? प्रवाल भित्तियों के जमा होने से हुई थी लक्षद्वीप समूह के द्वीपों की। ओके, नेक्स्ट, न्यू मूर द्वीप कहाँ स्थित है? न्यू मूर द्वीप जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। कितने? कहाँ पर? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है न्यू मूर द्वीप। नेक्स्ट, कौन सा द्वीप भारत और श्रीलंका के बीच में स्थित है? यह रामेश्वरम। कौन सा? रामेश्वरम, तमिलनाडु का। नेक्स्ट, लक्षद्वीप समूह के कुल द्वीपों की संख्या कितनी है? देखो दोस्तों, छोटे छोटे द्वीपों को मिलाकर के वहां पर लक्षद्वीप का इसको नाम दिया गया है। इसमें कुल द्वीपों की संख्या पूछी है, यह है छत्तीस। कितनी है? छत्तीस। नेक्स्ट, इनमें से ये जरूरी नहीं है कि सभी के ऊपर इंसान रहे, छोटे छोटे टुकड़े हैं, जरूरी नहीं है उनके ऊपर इंसान भी हो। अगला क्वेश्चन वही है हमारा, लक्षद्वीप समूह में कुल कितने द्वीपों पर मानव का वास है? टोटल छत्तीस में से नौ द्वीप ऐसे हैं जिनके ऊपर इंसान रहता है। नेक्स्ट, भारत के किस स्थान को सफेद पानी के नाम से भी जाना जाता है? सफेद पानी के नाम से, यानी कि जम्मू कश्मीर का सियाचिन ग्लेशियर वाला इलाका। ओके, जम्मू कश्मीर का सियाचिन ग्लेशियर वाला इलाका। नेक्स्ट, जम्मू कश्मीर का वह हिस्सा जो चीन के अधिकार में है क्या कहलाता है? वह कहलाता है अक्साई चीन। क्या कहलाता है? अक्साई चीन। दोस्तों जम्मू कश्मीर का वह इलाका जो चीन ने कब्जा रखा है उसे अक्साई चीन कहते हैं। जम्मू कश्मीर का वह इलाका जो पाकिस्तान ने कब्जा रखा है उसे पीओके कहते हैं, पाक अधिकृत ओके क्षेत्र। नेक्स्ट, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर। नेक्स्ट, भारत में शीत मरुस्थल कौन सा है? शीत मरुस्थल लद्दाख है दोस्तों, लद्दाख शीत मरुस्थल के नाम से भी फेमस है। नेक्स्ट, भारत की देशांतर स्थिति क्या है? भारत की देशांतर स्थिति है 68 डिग्री सेवन मिनट, यानी कि गुजरात वाला इलाका से लेकर 97 डिग्री 25 मिनट, यानी कि अरुणाचल प्रदेश वाला इलाका। साथ में नोट करेंगे पूर्वी देशांतर, कौन सा? पूर्वी देशांतर अड़सठ डिग्री सात मिनट से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। नेक्स्ट, भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश है? दोस्तों भारत में वर्तमान में आठ केंद्र शासित प्रदेश है। कौन कितने हैं? आठ केंद्र शासित प्रदेश है। नेक्स्ट, किस देश के साथ न्यू मूर द्वीप के कारण भारत का विवाद है? ये न्यू मूर द्वीप जो कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह के अंदर है, ये बांग्लादेश के साथ में एक विवाद का कारण है। किसके साथ? बांग्लादेश के साथ। नेक्स्ट, भारत किस गोलार्ध में स्थित है? भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है दोस्तों। किसमें? उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, इसीलिए भारत के अंदर उत्तरी अक्षांश रेखा आती है। नेक्स्ट, केंद्र शासित प्रदेश दादरा नगर हवेली भारत के किन राज्यों के बीच में स्थित है? तो दोस्तों दादरा नगर हवेली आपको अच्छी तरह पता होगा, गुजरात और महाराष्ट्र, गुजरात और महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के बीच में स्थित है। नेक्स्ट, किस राज्य को पहले नेफा के नाम से जाना जाता था? नेफा के नाम से ये जाना जाता था अरुणाचल प्रदेश को। ठीक है दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट, केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी पोर्ट ब्लेयर किस द्वीप पर स्थित है? यहाँ हमारा एक क्वेश्चन और बन गया कि केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी क्या है? पोर्ट ब्लेयर है। और कौन से द्वीप पर स्थित है? यह है दक्षिण अंडमान में। कहाँ, कहाँ पर? दक्षिण अंडमान। ओके दोस्तों, नेक्स्ट, कौन सा राज्य उत्तरी पूर्वी राज्य की सात बहनों का भाग नहीं है? देखो दोस्तों, सेवन सिस्टर्स के नाम से जाना जाता है जो हमारे पूर्वी स्टेट्स आते हैं उनमें, लेकिन उत्तरी पूर्वी स्टेट्स के जो सात है, इसके अलावा एक दो और भी हैं जो उत्तरी पूर्वी में आते हैं, लेकिन उनको सेवन सिस्टर्स में काउंट नहीं किया जाता। ये कौन कौन से? ना तो पश्चिम बंगाल को, ना ही सिक्किम को, ये सेवन सिस्टर्स में नहीं आते हैं दोस्तों। ठीक है, ये सेवन सिस्टर्स के अंदर कौन कौन से राज्य आते हैं ये भी जान लेते हैं। देखिए, एक तो आता है त्रिपुरा, जिसकी राजधानी क्या है? अगरतला। एक आता है नागालैंड दो नंबर पे, यानी कि कोहिमा उसकी राजधानी है। तीसरा कौन सा है दोस्तों? मिजोरम, आइजोल उसकी राजधानी है। चौथा कौन सा है? मेघालय, शिलोंग उसकी राजधानी है। पांचवा कौन सा है? मणिपुर, इम्फाल उसकी राजधानी है। छठा कौन सा है? अरुणाचल प्रदेश, ईटानगर उसकी राजधानी है। सातवां कौन सा है? आसाम, आसाम की राजधानी क्या है? दिसपुर। ये सात राज्य हैं जो सेवन सिस्टर्स के नाम से जाने जाते हैं। नेक्स्ट, कौन सा महत्वपूर्ण अक्षांश भारत को दो भागों में बांटता है? दोस्तों भारत को दो भागों में बांटने वाला तेईस डिग्री तीन मिनट, कौन सा? तेईस डिग्री तीन मिनट उत्तरी अक्षांश है। कौन सा है? उत्तरी अक्षांश है। ठीक है दोस्तों, ऐसा है आप सभी ने सुना होगा कि हमारे वायुमंडल में 21% ऑक्सीजन है, ये है, वो है। ओके, अभी थोड़ा सा पृथ्वी के क्रस्ट के अंदर भी जान लेते हैं, पृथ्वी में कितना ऑक्सीजन है, कितना एल्यूमिनियम है, कितना सिलिकॉन है। ओके, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन दोस्तों। देखो, पृथ्वी के क्रस्ट के प्रमुख संघटक जो तत्व है कौन कौन से हैं? एल्यूमिनियम जो है पृथ्वी के अंदर आठ परसेंट दोस्तों, कितना? आठ परसेंट है। Calcium four percent, oxygen forty seven percent, कहीं कहीं ये आपको 46.6 परसेंट भी मिल सकता है। कितना? 46.6 परसेंट भी मिल सकता है। नेक्स्ट, सिलिकॉन है 28 प्रतिशत, पोटासियम है दो परसेंट, अन्य तत्व है एक, आयरन है पाँच परसेंट, सोडियम है तीन परसेंट, मैग्नीशियम है दो परसेंट, टोटल हो गया हंड्रेड परसेंट। यानी कि पृथ्वी का जो क्रस्ट बना हुआ है इसकी बात कर रहे थे, इसमें क्या क्या आता है। इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण हमारे काम का आया है वो क्या आया है? आयरन पाँच परसेंट, सिलिकॉन अट्ठाईस परसेंट, एल्यूमिनियम आठ परसेंट और ऑक्सीजन, दोनों पॉइंट याद रख लेना, छियालीस पॉइंट छः परसेंट, वो नहीं मिलेगा तो सैंतालीस परसेंट मिलेगा। दोस्तों यहाँ तक हमने काफ़ी क्वेश्चन कवर किए हैं। आशा है और उम्मीद भी है कि आपने मैक्सिमम सोल्व किए होंगे। अगर नहीं किए हैं तो रजिस्टर में अपने नोट्स बना लीजिए, नोट्स कभी भी ख़राब नहीं जाते, आपके काम आएंगे। ओके, thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आपका दिन शुभ रहे।